नमस्कार साथियों, साहित्य से शिक्षण प्रस्तुत करते हैं प्लेटो का अनुकरण सिद्धांत, जो आपके UGC NET JRF की परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है और यह आपके ग्रेजुएशन लेवल में भी पाश्चात्य काव्यशास्त्र के तौर पर सामने आता है। तो आइए शुरू करते हैं प्लेटो का पाश्चात्य अनुकरण सिद्धांत। प्लेटो एक महान यूनानी दार्शनिक है, जिसका जन्म 427 ईसा पूर्व और मृत्यु तीन ईसा पूर्व हुआ। एक मौलिक चिंतक के रूप में विख्यात है। वह सुकरात का शिष्य था। उसने एथेंस में 388 ईसा पूर्व में एक विद्यालय की स्थापना की तथा अंतिम समय तक उसी में अध्यापन करता रहा। अरस्तु भी प्लेटो का शिष्य था। प्लेटो की प्रमुख रचनाएँ हैं the Republic, the Statesman, the Laws. Plato के साहित्यिक विचार उसके दार्शनिक एवं राजनीतिक सिद्धांतों से पर्याप्त प्रभावित हैं। प्लेटो के समय तक कवि को समाज में आदरणीय स्थान प्राप्त था। वह उपदेशक, मार्गदर्शक, संस्कृति का संरक्षक माना जाता था। हेमर प्लेटो का समकालीन ऐसा ही कवि था। यद्यपि होमर के प्रति प्लेटो भी आदर भाव रखता था, किंतु वह उसके कवि कर्म को हेय की दृष्टि से देखता था। प्लेटो साहित्य का महत्व उसी सीमा तक स्वीकार करता है जहाँ तक वह गणराज्य के नागरिकों में सत्य, न्याय और सदाचार की भावना को प्रतिष्ठित करने में सहायक हो। कला और साहित्य की कसौटी उसके लिए आनंद एवं सौंदर्य न होकर उपयोगितावाद थी। वह कहता है कि एक गोबर से भरी हुई टोकरी भी सुंदर कही जा सकती है यदि वह अपना कोई उपयोग रखती हो, अन्यथा एक स्वर्णजित चमचमाती हुई ढाल भी असुंदर है यदि वह उपयोगी ना हो या उपयोग की दृष्टि से महत्वहीन हो। दुर्भाग्य से उस समय का यूनानी साहित्य कामोत्तेजक एवं भावोद्वेलन प्रधान था, अतः सामाजिक हित की दृष्टि से उसका कोई उपयोग नहीं था। परिणामतः प्लेटो ने साहित्य के विरुद्ध मोर्चा खोलते हुए उस पर अनेक आक्षेप किए। साहित्य मिथ्या और अनुकृति। प्लेटो का मत है कि काव्य मिथ्या जगत की मिथ्या अनुकृति है। यह अनुकृति मिथ्या एवं भ्रामक है क्योंकि अनुकरण कभी पूर्ण रूप से होना संभव नहीं है। जिन वस्तुओं की अनुकृति कवि प्रस्तुत करता है उनका सत्य रूप तो केवल विचार, आइडिया के रूप में अलौकिक जगत से ही है। ऐसी स्थिति में कवि या कलाकार तो नकल की नकल करता है। प्लेटो के विचार से कवि या कलाकार मिथ्या जगत की मिथ्या अनुकृति करता है। इस प्रकार वह सत्य से दो गुना दूर रहता है, इसलिए वह प्रशंसनीय नहीं है अपितु दंडनीय। मतलब प्लेटो यह कहना चाहते हैं उनके लिए साहित्य, कला, कविता ये सब अनुकृति की अनुकृति है और ये कहते हैं कि इसमें कलाकार की कोई भी अपनी मौलिक समझ नहीं होती। वह जो देखता है उसे कागज़ पर उतार देता है, चाहे वह चित्रकला हो, चाहे वह काव्य कला हो या फिर अन्य कोई सांस्कृतिक या साहित्यिक चीज़। प्लेटो की मान्यता थी कि कवि को मनोरंजन प्रधान और अस्वस्थ मनोवेगों को उत्पन्न करने वाली कविताएँ नहीं लिखनी चाहिए। बच्चे जिन कथा कहानियों को सर्वप्रथम सुने वे उदात्त विचारों वाली हों। सामाजिक उपादेयता एवं नैतिकता से हीन कविता का समर्थन प्लेटो नहीं करता। काव्य को नैतिकता और उपयोगिता के मानदंड से परखने का वह पक्षपाती था। काव्य आदि ललित कलाओं को वह चिकित्सा आदि उपयोगी कलाओं से हीन मानता था। प्लेटो का कथन है कि कवि या चित्रकार वस्तुतः कृति नहीं, अपितु अनुकृति मात्र प्रस्तुत करता है, अतः वह अमौलिक एवं अज्ञानी है। वह कवि या चित्रकार का महत्व मोची या बढ़ई से भी कम आंकता है। प्लेटो का कविता नहीं, प्लेटो का कविता पर अलग आक्षेप यह है कि कविता अनुकृति है और किसी भी दृष्टि से उपयोगी नहीं है। वह कविता और कला को समाज के लिए सर्वथा अनुपयोगी मानते हुए कवियों को चुनौती देता हुआ कहता है कि वे सिद्ध करें कि कविता की समाज के लिए क्या उपयोगिता है। प्लेटो के विचार से कवि अनुपयोगी एवं महत्वहीन तो है है ही, साथ ही वह समाज में दुर्बलता एवं अनाचार के पोषण की भी अपराध करता है। किसी भी समाज में सत्य, न्याय और सदाचार की प्रतिष्ठा तभी संभव है जब उस राज्य के सभी निवासी अपनी वासनाओं एवं भावनाओं पर नियंत्रण रखते हुए विवेक एवं नीति के अनुसार आचरण करें। इसके विपरीत कवि अपनी रचना से भावनाओं एवं वासनाओं को उद्वेलित करता है, जिससे विवेक का अंकुश ढीला हो जाता है और व्यक्ति कुमार्ग की ओर अग्रसर हो जाता है। यह ठीक है कि कविता से हमें आनंद मिलता है, पर ऐसे आनंद से क्या लाभ जो हमें दुराचार एवं कुमार्ग की ओर प्रेरित करे। इसलिए यदि हम राज्य में सुव्यवस्था बनाए रखना चाहते हैं तो हमें कवियों को राज्य से निकाल देना चाहिए।